Hello guys, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. तो बेटा यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस के आंसर हैं हमारे लिए कि वृद्धि के लिए आवश्यक भोजन प्रदान करने या प्राप्त करने की प्रक्रिया को पोषण कहते हैं। स्वपोषी जो स्वयं अपना भोजन तैयार करते हैं और विषमपोषी जो दूसरे से लेते हैं। स्वपोषी एक प्रकार का पोषण जिसमें प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया द्वारा भोजन तैयार किया जाता है, जैसे हरे पौधे ऐसा करते हैं। एक प्रकार का पोषण जिसमें जीवों के पास अपने स्वयं के भोजन को संशोधित करने की क्षमता नहीं होती है, उसे विषमपोषी कहते हैं। प्रकाश संश्लेषण की मुख्य घटनाएं: क्लोरोफिल द्वारा प्रकाश ऊर्जा का अवशोषण, प्रकाश ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परावर्तित करना, CO2 का कार्बोहाइड्रेट में अपचयन, रासायनिक समीकरण, प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया होने का स्थान पत्ते में मौजूद क्लोरोप्लास्ट जिसमें क्लोरोफिल होता है। उसके बाद आपको ह्यूमंस का थोड़ा दिखाया गया और फिर आपसे कुछ सवाल किए गए। स्वपोषी और विषमपोषी जीव क्या हैं? स्वपोषी जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं उनको क्या कहते हैं? स्वयंपोषी जीव। और विषमपोषी जीव क्या होते हैं? विषमपोषी जीव जो दूसरों पर निर्भर हैं भोजन के लिए, जो भोजन अपना स्वयं नहीं बना सकते हैं। पोषण के विषमपोषी प्रकार को बताएं। तो भाई पोषण का विषमपोषी प्रकार कुछ इस प्रकार है। फिर आपसे कहा गया कि प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया के कौन से चरण हैं? तो भाई तीन घटनाएं हैं, तीन चरण हैं, ये आप थर्ड आंसर में लिख सकते थे। फिर आपसे कहा गया कि अमीबा में पाचन कैसे होता है? तो अमीबा में पाचन जो है वो किसी भी चीज़ को जब आप इंगल्फ कर लेते हैं तो उसी से जनरली यह पूर्ण होता है। ठीक है, तो अमीबा में पाचन शूडोपोडिया, शूडोपोडिया के माध्यम से फैगोसाइटोसिस द्वारा होता है। फागोसाइटोसिस।
द्वारा होता है, राइट। मनुष्य में पाचन की प्रक्रिया का वर्णन कीजिए। मैं भी आपको आंसर दिखा दूंगा और आप वर्णन के तौर पर इसमें डायग्राम भी बना सकते हैं कि किस तरीके से ये कार्य होता है। मैं आपको इसका आंसर भी दिखाऊंगा। आमाशय और अग्नाशय द्वारा स्रावित एंजाइमों का नाम दीजिए। तो भाई दो एंजाइम होते हैं, एक होता है पेप्सिनोजन और एक होता है बेटा ट्रिप्सिनोजन। तो पहले होता है आमाशय वाला एंजाइम, तो आमाशय से होता है पेप्सिनोजन, और जो हमारा पेनक्रियाज होता है उससे होता है ट्रिप्सिनोजन, यानी अग्नाशय। ठीक है, आइए पांचवा उत्तर देख लेते हैं। तो ये उत्तर जो है पांचवें में लिख सकते हैं कि यह मुख द्वार होती है जहाँ पर आहार को चबाया जाता है इत्यादि। So thank you so much for watching our video friends. अगर आप हमसे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आप इनमें से किसी भी विधि से हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, मेल से, गूगल वेबसाइट से, यूट्यूब से, फेसबुक से या Telegram से। So thank you so much for watching the video friends. Please subscribe to our channel, keep supporting us.